नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूं डीडी free dish के बारे में। डीडी free dish पर कई बार मैंने देखा है कि हम अपने डिश एंटीना को कितना भी घुमाते हैं, लेकिन हमारा जो signal क्वालिटी है तो signal क्वालिटी हमारा 20 परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट इससे ऊपर नहीं बढ़ पाता है, जिससे कि हमारे जो चैनल्स हैं तो पूरे चैनल्स स्कैन नहीं हो पाते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप एक छोटा सा setting करके अपना जो signal क्वालिटी है तो बढ़ा सकते हैं और आपके जो पूरे चैनल नहीं चल रहे हैं तो दोस्तों आपके जो चैनल हैं तो दोबारा से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ऐसा signal का प्रॉब्लम है तो आपके सेटअप बॉक्स से भी हुआ करता है, लेकिन अगर आपका सेटअप बॉक्स सही है और फिर भी आपका जो signal क्वालिटी है तो आपके डिश एंटीना से नहीं बढ़ रहा है तो दोस्तों आपको मैं जो तरीका बताने वाला हूं उसको आप पूरा कंप्लीट देखिएगा, हो सकता है कि आपका signal क्वालिटी बढ़ जाए। अब आपको क्या करना है, तो आपको अपना रिमोट ले लेना है DTH का। इसके बाद दोस्तों आपको मेन्यू का बटन प्रेस करना है। इसके बाद आपको जाना होगा प्रोग्राम सेटअप पर और आपको रिमोट से ओके बटन प्रेस करना है। इसके बाद आप सबसे ऊपर देख सकते हैं ऐड न्यू प्रोग्राम, आपको ऐड न्यू प्रोग्राम में एक बार फिर से रिमोट का ओके बटन प्रेस कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इसके बाद दोस्तों आपको एक छोटा सा setting करना है। यह जो आपका क्वालिटी वाला ऑप्शन है यहाँ आपको चले जाना है। और अगर दोस्तों आपका जो डिस्क स्विच है, मतलब कि अगर आप डिस्क स्विच का इस्तेमाल करते हैं तो आप इसे L N B one, L N B two कर सकते हैं। अगर आप उपयोग नहीं करते हैं तो दोस्तों इसे आप ऑफ कर दीजिए। हमें जाना है पॉलिटी पर और दोस्तों यह जो हमारा भी है, मतलब कि जो पॉलिटी है वर्टिकल में है, इसे हमें चेंज करके, चेंज करने के लिए दोस्तों हम ओके के नीचे वाला बटन प्रेस करेंगे तो हमारा यह चेंज होकर एच हो जाएगा। एच का मतलब हॉरिजॉन्टल। अब दोस्तों हमें जाना है डिश एंटीना की तरफ और हम चलते हैं डिश एंटीना की तरफ। दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसका जो पोजीशन है वर्टिकल में नीचे की तरफ है और हमने सेटअप बॉक्स से जो पॉलिटी है चेंज कर दिया है, एच कर दिया है। अब हमें इसे भी एच करना होगा, मतलब कि घुमाकर इसे हॉरिजॉन्टल दिशा में करना होगा। दोस्तों हमें इसे इस प्रकार से घुमाना है, इस प्रकार से, और आपको signal देखना है और आपको दोस्तों हल्का सा थोड़ा मोड़ा यहाँ वहाँ एडजस्ट करके आपको signal जो है बढ़ा लेना है। और अब दोस्तों हम चलते हैं टीवी स्क्रीन की तरफ और हम signal भी देख लेते हैं। तो दोस्तों अब मैं आ चुका हूँ टीवी स्क्रीन की तरफ और आप देख सकते हैं कि हमें हॉरिजॉन्टल क्वालिटी पर जो signal क्वालिटी है तो पहले की अपेक्षा ज़्यादा मिल रहा है। आप देख सकते हैं हमें 44, 45% signal क्वालिटी मिल रहा है। आप अपने एल को थोड़ा सा एडजस्टमेंट करके और डिश एंटीना को थोड़ा मोड़ा यहाँ वहाँ मूव करके दोस्तों signal क्वालिटी आप और बढ़ा सकते हैं। अगर आप फिर से इसे भी कर देंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि आपका जो signal है तो चला जाएगा, आप देख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, तो आपको टोटल बैक हो जाना है और आप देखेंगे कि आपका जो signal है आपको टीवी स्क्रीन पर नो signal दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब दोस्तों आपको अपने रिमोट से मेनू बटन प्रेस करना है।
इसके बाद आपको जाना है एडिट प्रोग्राम में और यहाँ जाने के बाद आपको डिलीट ऑल में जाकर आपको पूरा का पूरा चैनल आपको डिलीट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको जाना है प्रोग्राम सेटअप पर और प्रोग्राम सेटअप में जाने के बाद आपको एक बार फिर से आपको ऑटो स्कैन में जाना है और आपको चैनल को ऑटो स्कैन करने के लिए रिमोट का ओके बटन प्रेस कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको ज़ीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट का वेट करना है जब तक कि आपका ऑटो स्कैन कंप्लीट नहीं हो जाता। और इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपका जो चैनल नहीं आ रहा था तो हो सकता है दोस्तों यह तरीका अपनाने के बाद आपका जो चैनल है तो आने लगे और आपका जो signal क्वालिटी है तो दोस्तों आपको पहले से ज़्यादा देखने को मिले। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। दोस्तों अब आप देख सकते हैं कि हमारा कंप्लीट ऑटो स्कैन कंप्लीट हो चुका है। और इस प्रकार से दोस्तों आपके अगर पूरे चैनल नहीं आते हैं तो आप इस तरह से तरीका अपनाकर आप पूरे चैनल रिसीव कर सकते हैं। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। दोस्तों नमस्कार।